नमस्कार मित्रों, आपका स्वागत है आपकी channel add value 2 lives में। आज हम बात कर रहे हैं कि एक अच्छी network marketing कंपनी को कैसे ढूंढा जाए। तो बेसिक वही है कि network marketing आपने क्यों करना है, माइंडसेट होना चाहिए, बिजनेस, एक साइड बिजनेस शुरू करें, जो भी आप एग्जिस्टिंग अभी कर रहे हैं धीरे धीरे उस काम को आगे बढ़ाएं। तो ये माइंडसेट वाली बात हमने पिछले वीडियोस में की थी। और network marketing क्या है, एक कंपनी होती है, वो अपने गुड्स एंड सर्विसेज या प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज को इंडिपेंडेंट बिजनेस ओनर्स की एक नेटवर्क के थ्रू डिस्ट्रीब्यूट करने का एक स्ट्रक्चर है, एक प्रोग्राम है। अब ये काम जो है network marketing, ये पिछले लगभग लगभग पाँच या छः दशकों से यानी पचास से साठ साल से चल रहा है और दिन ब दिन प्रोग्रेस करते जा रहा है। तो अब हम आते हैं अपने मूल टॉपिक पे, वो है कि network marketing कंपनी को कैसे ढूंढा जाए जो अच्छी हो। तो सबसे पहले आपने अपना जो टेस्ट है, अपना जो एक लाइकिंग है, उसको स्टडी कर लेना है कि भाई आपको हेल्थ फिटनेस अच्छा लगता है, आपको टेक्निकल या टेक्नोलॉजिकल सब्जेक्ट अच्छा लगता है, आपको इलेक्ट्रिसिटी, गैस, टेलीफोन या इंटरनेट सर्विस, या आपको ट्रैवल, या किसी प्रकार का गैजेट या इलेक्ट्रॉनिकल कोई सब्जेक्ट अच्छा लगता है। तो बेसिकली आपकी जो लाइकिंग है पहले वो आपको क्लियर होनी चाहिए। उसके बाद एक और एंगल आप अपने बाहर आउटसाइड इन द वर्ल्ड वो देखें कि भाई बाहर चल क्या रहा है या आने वाले दिनों में चलेगा क्या। ये जरूरी नहीं है कि आप रिजिडिटी लेकर के ये चलें कि मुझे अच्छा ये लगता है तो मैं यही करूं, जबकि इसकी मार्केट में कहीं डिमांड ना हो या डिमांड हो सकता है कम हो। ठीक है, तो आ, दोनों चीजों को मिला के you arrive at के हाँ ठीक है, मुझे ये चीजें अच्छी लगती हैं, मुझे ये सब्जेक्ट है या ये प्रोडक्ट लाइन है या ये एक्टिविटीज अच्छी लगती हैं within the network marketing angle. तो वो जब एक तय हो गया, वो जब एक आपने मन बना लिया, देन यू कम एट जो आपकी जो नीश है, जो आपकी सब्जेक्ट लाइकिंग है, उसमें आउटसाइड इन द वर्ल्ड क्या डिमांड, क्या इश्यूज हैं, क्या प्रॉब्लम्स हैं, क्या सॉल्यूशंस लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं, क्या मार्केट है, ठीक है ना। जब आपने वो एक स्टडी कर लिया, दूसरा एंगल, तीसरा एंगल आपका ये बनेगा कि भाई उस सब्जेक्ट में कौन कौन सी कंपनियाँ काम कर रही हैं। So there might be say there might be so many companies out there, but आप uh, जो मान लो आप टॉप uh, की तीन या पाँच या छह कंपनियाँ आप uh, देखना चाहोगे या रिसर्च करोगे how to arrive at those four five six companies जो आपकी नीश में काम कर रही हों। उसके बाद कंपनी आपने सिलेक्ट कर ली चार पाँच, ठीक है, तो उन कंपनियों की हिस्ट्री आप देखोगे कि कब से ये कंपनियाँ बिजनेस में है और कहाँ पे बेस्ड हैं, क्या आ, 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 उनके चलाने या उनके जो आ, जो अभी तक की हिस्ट्री है उसमें आ, कोई चढ़ाव, कोई उतार है, कोई दाग लगा है, आ, कोई फॉल्ट उन्होंने किया है, कोई लिटिगेशन हुआ नहीं हुआ, तो ये एंगल कंपनी को ध्यान में रखते हुए देखोगे। तो वो जब आप मान लो आपने पाँच छह कंपनियाँ सिलेक्ट करी, उसमें से फिर then you will boil down to say two और थ्री, ठीक है। फिर उन कंपनियों के प्रोडक्ट्स क्या हैं, भाई किसी कंपनी में बहुत से प्रोडक्ट्स हैं, बहुत सी वैरायटी है, किसी कंपनी में लिमिटेड चॉइस है पर उनके प्रोडक्ट अच्छे हैं, किसी कंपनी का दोनों ही बैलेंस अच्छा है कि भाई प्रोडक्ट बहुत वाइड वैरायटी या रेंज नहीं है, रीजनेबल रेंज है और प्रोडक्ट की क्वालिटी भी अच्छी है। तो ये हो गया कंपनी का सिलेक्शन। फिर अब आप ढूंढते ढूंढते आपने प्रोडक्ट्स भी देख लिए कि भाई प्रोडक्ट जो उनके हैं वो आ, लोगों के कौन कौन से प्रॉब्लम्स को सॉल्व करते हैं। सी प्रोडक्ट का एप्लीकेशन होना जरूरी है, प्रोडक्ट का यूजेबिलिटी होना, प्रोडक्ट का यूज होना वो बहुत जरूरी है। प्रोडक्ट यूज होगा तभी तो सेल होगी ना, तभी तो सेल्स होगी, राइट। तो ये एक चीज जरूरी है। अब जैसे अगर आपने प्रोडक्ट्स को भी देखा, आपने सेगमेंट देख लिया, कंपनी देख ली, प्रोडक्ट्स देख लिए, अब आपने क्या करना है कि तीनों कंपनी के या दो या तीन कंपनी जो भी आपको ठीक लगी उसमें से एक एक प्रोडक्ट यू शुड बाय, ठीक है। अब वो बाय करने के लिए आपको उस कंपनी के रिप्रेजेंटेटिव या business owners, independent business owners, उनको ढूंढना पड़ेगा कि भाई आपके इर्द गिर्द में वो आ, कौन अवेलेबल है, तो उससे आप मिलोगे। अब उससे मिलने पे दो तीन बातें होंगी। एक, जब आप मिलोगे तो उस व्यक्ति का हाव भाव जो है, उसके जो इंटरपर्सनल कॉन्वर्जेशन जो है वो आप समझोगे और बातों ही बातों में आप उससे पूछोगे कि भाई वो किस समय, कितने समय से कर रहा है, वो जो टीम है या ग्रुप है वो कौन है, क्या है, उनकी स्प्रेड जो है लोकली वो है नहीं है, ठीक है। तो वो प्रोडक्ट लेते समय ये लर्निंग एक्स्ट्रा एक आ गई आपके पास। उसके बाद आपने प्रोडक्ट लिए, एक साथ तो शायद नहीं लोगे, but at at a interval of time लोगे आप, तो I would say के यूज करोगे प्रोडक्ट्स तो आपको पता चलेगा प्रोडक्ट्स यूज करने पे whether they are um, bringing in some improvement in you, uh, making things a little better for you in some or the other way. Um, uh, आपको एक एक अलग सी फीलिंग आ रही है या नहीं आ रही है, ये भी एक एक्सपीरियंस है। तो uh, ये प्रोडक्ट के यूसेज हो गए, उन लोगों से मिलना हुआ, अब उनकी जो टीम है उस व्यक्ति की, उनके बारे में जाने थोड़ा सा, फिर उनके ऊपर जो लीडरशिप है, जो जो लीडरशिप है वो लीडरशिप के बारे में आप जानकारी लें। फिर उनकी मीटिंग्स वगैरह होती हैं अगर लोकली आसपास के शहर में या स्टेशन पे, तो वो एक आप देखें, समझें, फिर जाएँ उस मीटिंग में कि भाई कंपनी के जो अन्य मेंबर्स हैं वो कैसे बर्ताव करते हैं, जो लीडर्स अगर हैं और वो बातें करते हैं, प्रेजेंटेशंस करते हैं, तो आ, कैसा एक एक इम्पैक्ट है लोगों पे आपके ऊपर। तो ये एक लोकल आपके जो ज्यूरिसडिक्शन है उसमें इतना आपको पता चलेगा। फिर आपने ये देखना है कि कंपनी का प्रेजेंस कहाँ कहाँ पे है, आपकी कंट्री में, आपके कंट्री में स्टेट्स में है, कितनी कंट्रियों में है, आ, कितने समय से रेगुलरली कौन कौन सी कंट्रीज में वो अपना ऑपरेशंस ओपन करते हैं। तो बेसिक अगेन जानकारी एट अ माइक्रो लेवल लेनी है। प्रोडक्ट्स हो गए आपके, uh, जो जिन रिप्रेजेंटेटिव जिनको मिले वो हो गए, कंपनी की प्रेजेंस लोकली स्टेट में रीजन में वो हो गई। उसके बाद एक दो चीजें आपने ये देखनी है कि कंपनी की जो मार्केटिंग रिलेटेड या tools जो हैं वो हैं तो कैसे हैं। अब दो चीजें हैं, कि वेबसाइट, आपकी पर्सनलाइज वेबसाइट बन सकती है कंपनी की मेन वेबसाइट के साथ में। आपको वीडियोस देते हैं इनिशियल ट्रेनिंग के, आपको सैंपल प्रोडक्ट्स देते हैं, ब्रोशर्स देते हैं, बुकलेट देते हैं। हो सकता है थोड़ा सा चार्ज करें, but that's still okay, that's an investment. तो वो हो गया। फिर एडिशनल कोई रिसोर्स, कोई लिंक देते हैं कि भाई ये दस वीडियो देखिए तो इस तरीके की ट्रेनिंग होगी, या ये मार्केटिंग का, या ये पर्सनल डेवलपमेंट का, या ये पर्सनालिटी डेवलपमेंट का कोचिंग हो गया। आ, फिर tools में आ, जैसे वीडियोस का मैंने कहा, तो अब फिजिकल टूल ब्रांडिंग के लिए जैसे कैप हो गई, ब्रोशर्स हो गया, ब्रेसलेट हो गया, बॉल पेन हो गई, वाटर बॉटल हो गई, इस तरीके की कोई छोटी सी चीज़ें अगर कंपनी आपको देती है या कहती है कि आप बाय करें, दैट विल हेल्प कंपनी के ब्रांड के साथ में आपकी भी एक ब्रांड इमेज बने। तो इस तरीके के tools कंपनियां प्रोवाइड करती हैं। अब उसके बाद जैसे मैंने कहा ट्रेनिंग का स्ट्रक्चर, तो ट्रेनिंग या मीटिंग होती है, जैसे वीकली फोर्टनाइटली मीटिंग होती है, आ, आपके स्टेट की आपकी सिटी की अगर एक महीने की एक होती है, स्टेट की एक होती है, रीजन की होती है, कंट्री की होती है, इंटरनेशनल होती है। तो ये सारी चीज, ये जो इवेंट्स होती हैं, ये इवेंट्स का भी एक अच्छा प्रभाव होता है दो तरीके से। एक, आपको पता चलता है कि कौन-कौन बड़े दिग्गज हैं कंपनीज में, जिन्होंने क्या-क्या काम किया है, कैसे काम किया है, वो आपको मोटिवेट करते हैं, उनकी स्टोरी आपको मोटिवेट करती है। दूसरा, वो माहौल में जाने से पूरा एक जो एनर्जी होता है वो आप फील करते हो, ठीक है ना। तो that also inspires you, that also motivates you. तो ये हो गया मीटिंग और ट्रेनिंग के बारे में। आगे ओवरऑल, हाँ, एक मेन पॉइंट और कि कंपनी के जो ओनर्स हैं, जो मैनेजमेंट टीम है, वो कैसी है, वो कब से कंपनी के साथ जुड़े जुड़े हुए हैं, जो ओनर्स हैं उन्होंने कंपनी अगर शुरू की तो कब शुरू की, क्यों शुरू की, और उनका पर्सनल बैकग्राउंड क्या है, एक हद तक, ज़्यादा नहीं, एक हद तक कि भाई बिजनेस माइंडेड हैं, पीपल फ्रेंडली हैं, एथिकल हैं, कल्चर है कंपनी में उनका एक डेवलप किया हुआ अगर कल्चर है, प्रिंसिपल्स फॉलो करते हैं, विजन है, तो ये सारी बातों को आपने देखना है। तो ये जब आप देखोगे और अपने आप को थोड़ा सा समय दो आप स्टडी करने के लिए, ये नहीं कि कोई कह दे और आप सीधा ही कूद पड़ो, अनलेस अनटिल उस व्यक्ति के ऊपर आपका पूरा एक भरोसा है, उस व्यक्ति की कैलिबर पे, काबिलियत पे आपको पूरा भरोसा है, तो फिर इतना सारा होमवर्क आप करो, पता है उस व्यक्ति ने भी किया ही होगा, तो you cut down and straight away start the action.
तो आ, ये है कुछ tips, points to scrutinise a company. ठीक है, हाँ, अगेन और एक चीज, सॉरी, कॉम्पनसेशन प्लान जो कमीशन होता है कि भाई किस इस तरीके के कमीशंस हैं। uh, ऐसा बहुत सी कंपनियाँ ऐसी होती हैं जो काम पूरा करा लेती हैं बट कमीशन बहुत कम देती हैं, और ऐसी भी कंपनियाँ हैं जो सिर्फ रिक्रूटमेंट, जिसको पिरामिड स्कीम बोलते हैं कि भाई आप रिक्रूट करके आइए, उनसे जो पैसा लेंगे वो आपको दे देंगे, तो आपके लिए ये थोड़ा इजी money हो जाता है। तो ये दो एक्सटेंड्स हैं, आपको देखना है। इस वाले में तो बिल्कुल नहीं जाना है कि जो सिर्फ रिक्रूटमेंट पे पैसा दे, वो गलत लाइन है, वो गलत है। ये वाला जो है जो बहुत स्ट्रिक्ट कमीशन है, बहुत छोटा कमीशन आता है वो, और एक एवरेज अच्छा कमीशन आता है वो, तो there you have to understand and take a decision कि आपको किसके साथ uh, जाना है, किसके, किस कंपनी के साथ काम करना है। तो ये है कुछ बेसिक टिप्स और बेसिक पॉइंट्स जो आपने कंसिडर करने चाहिए। और coming to the end of the video, आपके कुछ सुझाव, कुछ नोट्स, कुछ पॉइंट्स, कुछ प्रश्न, लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें अगर पहली बार आए हैं, बेल आइकन को प्रेस करें, और अगर किसी टॉपिक पे या किसी क्वेश्चन पे वीडियो बनवाना चाहते हैं तो आप मुझे लिखें, बताएँ, and I will be more than happy to do that work, that's part of my work. And इसी के साथ बहुत बहुत धन्यवाद, आपका दिन अच्छा रहे और मिलते हैं हम अगले वीडियो में। Thank you.